हेलो स्टूडेंट्स, जैसे कि आप सबको पता है कि आपके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स भी करवा रही थी हर चैप्टर के, हर चैप्टर की मैं आपको इंपॉर्टेंट डेट्स भी करवा रही थी। इस वीडियो में मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दे रही हूँ जो आपको खुद से ढूँढने हैं और उनकी प्रैक्टिस करनी है। ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट भी हो सकते हैं, तो इन क्वेश्चंस को आप ध्यान में रखकर ज़रूर चैप्टर्स में से चैप्टर को रीड करें और इनके आंसर्स ढूँढने की कोशिश करें। इसमें मैं आपको क्वेश्चन समझा देती हूँ। क्वेश्चन नंबर वन है, name the first and the last emperors in the line of the later Mughals. जो लेटर मुगल्स थे उनमें सबसे पहले और सबसे आखिरी एम्परर का नाम आपको लिखना है जो लाइन में दिए हुए हैं। याद रखें लेटर मुगल्स, लेटर मुगल्स की शुरुआत जो है वो औरंगज़ेब के बाद से शुरू होती है। तो वो आप टेबल देखिए, उस पूरी टेबल दी हुई है आपको चैप्टर में, मैं आपको चैप्टर नहीं बताऊंगी, वो आपको खुद सर्च करना है। चैप्टर के अंदर पूरी टेबल दी हुई है लेटर मुगल्स एम्परर की, वहाँ पर आपको जाके देखना है कि कौन-कौन से फर्स्ट और कौन सा लास्ट एम्परर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the significance of the third battle of Panipat. जो पानीपत का थर्ड बैटल हुआ था वो क्यों इंपॉर्टेंट था, उसकी सिग्निफिकेंस आपको बताने हैं। जो पानीपत के तीनों बैटल जो है अपने आप में इंपॉर्टेंट है, चाहे वो फर्स्ट बैटल हो, चाहे वो सेकंड, चाहे वो थर्ड। लेकिन थर्ड बैटल के बाद जो है थोड़ी सी हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री जो है वो चेंज हो जाती है। तो वो आपको फाइंड आउट करना है कि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के बाद क्या-क्या चेंज आते हैं, वो क्यों ज़रूरी है। नेक्स्ट है, name the British trading settlements in Madras and Calcutta. जो मद्रास और कैलकाटा के अंदर ब्रिटिश ट्रेडिंग सेटलमेंट्स हुए हैं उनके नाम बताने हैं कि वो उनके नाम उन्होंने क्या-क्या रखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why were European traders attracted to the Bengal province in the eighteenth century. ये जो यूरोपियन ट्रेडर्स थे ये बंगाल प्रोविंस में सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट क्यों हुए एटीन सेंचुरी में? ये मैंने आपको बताया है क्योंकि बंगाल बहुत ज़्यादा फ्लोरिश था, वो बहुत ज़्यादा कल्टीवेटेड था। आपको चैप्टर के अंदर मिलेगा ये कि बंगाल प्रोविंस में ऐसा क्या था कि अधिकतर यूरोपियन ट्रेडर्स जो है वो बंगाल प्रोविंस में ही अट्रैक्ट हो रहे थे और यहीं से शुरुआत की जाती थी। अगर देखा जाए तो ईस्ट इंडिया कंपनी की भी शुरुआत जो है वो कहीं ना कहीं बंगाल को जीतने के बाद से ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the main objective of the subsidiary alliance system. Subsidiary alliance system का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, मेन इंपॉर्टेंस क्या था, वो आपको कॉपी के अंदर लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, mention the various methods adopted by Dalhousie and the territories annexed on the basis of this methods. 1857 revolt के चैप्टर में है ये कि डलहौजी के क्या-क्या मेथड्स थे जिससे उसने कई सारे राज्यों को हड़पा था और उन राज्यों के नाम बताने हैं, उन टेरिटरीज के नाम बताने हैं जो इन मेथड्स के ज़रिए हड़पे गए थे। तो हर मेथड का नाम और उस मेथड से कौन-कौन से राज्य उसने कब्जे में किए, उन राज्यों के नाम, ये आपको इस क्वेश्चन के अंदर लिखना है।
नेक्स्ट है given account of the events leading for the conspiracy to replace Sirajuddaula to his eventual defeat in the battle of Plassey. आपको वो सारे इवेंट्स के बारे में लिखना है जो सिराजुद्दौला के अगेंस्ट की जाती है, उसको रिप्लेस करने के लिए ब्रिटिशर्स के द्वारा की जाती है कि वो किसी तरह से जो है हट जाए, तो उसके लिए जो वो षड्यंत्र रचते हैं, जो कॉन्स्पिरेसी करते हैं, वो सारे कॉन्स्पिरेसी के जो इवेंट्स होते हैं वो इवेंट्स रख लिखने हैं आपको, और क्या रीज़न रहता है वो जिसकी वजह से वो बैटल ऑफ प्लासी में हार जाता है, वो रीज़न भी आपको इसके अंदर लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है why did Nana Sahib become one of the leaders of the revolt of 1857? कि नाना साहिब जो है वो 1857 रिवॉल्ट में, रिवॉल्ट के एक लीडर क्यों बन जाते हैं, क्यों वो भी 1857 के रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट करते हैं, उसका रीज़न लिखना है। ये आप ध्यान रखें, यहाँ पे स्पेसिफाई किया गया है नाना साहिब, तो आप इसमें नाना साहिब की ही बात लिखेंगे, इसमें आप हर लीडर की बात नहीं लिखेंगे। नाना साहिब वाला जो पॉइंट होगा वही आपको लिखना है कि नाना साहिब जो है वो क्यों लीडर बनते हैं 1857 रिवॉल्ट के। तो ये आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं जो आपको करने हैं। आप इनको अपनी फेयर कॉपी में भी लिख सकते हैं और अगर आंसर ढूंढ लें आप तो उनके आंसर्स भी आप देखिए, आंसर्स आपको मिल जाएंगे। इजी क्वेश्चंस हैं, चैप्टर्स को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है और कई सारे क्वेश्चंस तो मैंने आपको करवाए भी हो सकते हैं, बस थोड़े से घुमा के दिए गए हैं जो मैंने आपको बताया कि एग्जाम्स में ज़रूरी नहीं है जो बैक क्वेश्चंस आपको मिले वैसे ही आए, क्वेश्चंस को थोड़ा सा मॉडिफाई करके भी आ जाता है। तो इसीलिए ये क्वेश्चंस जो है आप ध्यान रखें कि क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है उसी को स्पेसिफाई करके आपको आंसर लिखना है। आप इधर-उधर की बातें अगर लिखेंगे तो उसके नंबर आपको नहीं मिलेंगे।